Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, Kavita Ki Bunai में आप लोगों का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों के लिए डबल कलर में स्वेटर का डिज़ाइन लेकर आई हूँ। तो ये स्वेटर का डिज़ाइन आप लोग बच्चों के लिए बना सकते हैं। ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा ये हमारा डिज़ाइन है। तो ये डिज़ाइन आप लोग बेबी बॉय, बेबी गर्ल, सो जैसे स्वेटर, टोपी, कार्डिगन, जैकेट, हाफ स्वेटर और बच्चों के टोपी पर भी आप ये डिज़ाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो ये हमारा डिज़ाइन बनेगा चार चार फंदों के मल्टीपल में। तो आपने चार फंदे चार फंदे लगाने हैं, तो उसके अलावा आपने तीन फंदे एक्स्ट्रा रखने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं डिज़ाइन की पहली सिलाई हमारी सीधी साइड से। तो ये देखिए, बहुत ही प्यारा सा ये हमारा स्वेटर का डिज़ाइन है। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से। तो जैसे आपने बॉर्डर बनाया, ठीक है, बॉर्डर बनाने के बाद मतलब जो भी जिस कलर धागे से भी आपने बॉर्डर बनाया उस कलर धागे को आप छोड़ दें, ठीक है। तो उसको छोड़ने के बाद आपने वहाँ से आगे दूसरा कलर धागा यूज़ करना है। तो डिज़ाइन की ये पहली सिलाई है सीधी साइड से। पहला फंदा उतारा, एक दो तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुना उतारा, एक दो तीन फंदा सीधा। डिज़ाइन की पहली सिलाई सीधी साइड से पूरे फंदे इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे। एक फंदा बिना बुना उतारेंगे, एक दो तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुना उतारेंगे, एक दो तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुना उतारेंगे, एक दो तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुना उतारेंगे और लास्ट में यहाँ पर मेरे पास दो फंदे हैं तो दो फंदा सीधा। तो ये हो गई पहली सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट। तो डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से, जिन फंदों की हमने बुनाई करी थी बुनाई करेंगे और जो उतारा फंदा है उसको उतारेंगे उल्टे तरफ से। एक दो तीन फंदा उल्टा, जो बिना बुना उतारा था फंदा उसको उतारना है। दो तीन फंदा उल्टा, बिना बुना फंदा उतारना है। एक दो तीन फंदों की बुनाई करी, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। तो इस तरह से डिज़ाइन की दूसरी सिलाई उल्टे तरफ से कंप्लीट करेंगे। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की दूसरी सिलाई कंप्लीट। तो चलते हैं डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से।
तो यहाँ पर ये जो आपका डिज़ाइन का धागा रहता है, इसको आप इस तरह से रोल करके साथ में लेकर जाएँ, जब भी आपके पास डिज़ाइन के धागे होते हैं, नहीं तो फिर बाद में दिक्कत पड़ जाती है इस तरह से। अब ये तीसरी सिलाई सीधी साइड से पहला फंदा उतारा, जो हमने तीन फंदों की बुनाई करी थी, बुनाई करेंगे। तीन फंदे सीधे, एक फंदा जो हमने उतारा था उतारेंगे। तीसरी सिलाई है सीधी तरफ़ से। एक, दो, तीन फंदों की बुनाई करा, एक फंदा बिना बुने उतारा। एक, दो, तीन फंदों की बुनाई करेंगे, उतारा फंदा उतारेंगे, फिर तीन फंदा सीधा। एक, दो, तीन फंदा सीधा, उतारा फंदा उतारेंगे। एक, दो, तीन फंदा सीधा, उतारा फंदा उतारेंगे, फिर दो फंदा सीधा। तो ये हो गई हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट। तो डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से है, ठीक है, चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से है। यहाँ पर हम पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करेंगे इस तरह से। तो आपके पास जितने भी फंदे हो, डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ़ से पूरे फंदे सीधे सीधे बनाकर कंप्लीट करना है। जो हमने उतारा फंदा था तीन सिलाई में लगातार, उस फंदे की भी हम चौथी सिलाई में है हमारा रॉन्ग साइड पर हमने इन फंदों की बुनाई करनी है सीधी तरफ़। तो ये हो गई हमारी डिज़ाइन की चौथी सिलाई कंप्लीट। और फिर चलते हैं डिज़ाइन की पहली सिलाई। चार सिलाई एक कलर धागे से बनेगा, चार सिलाई एक कलर धागे से बनेगा। तो फिर से हमारे डिज़ाइन की पहली सिलाई है सीधी साइड से। ये देखिए हमारा डिज़ाइन का लुक कुछ इस तरह से बनकर आएगा। तो यहाँ पर देखिए, अब ये जो हमने उतारा फंदा है, अब इसका ध्यान देना है आपने। जितने भी हमने ये जो उतारे फंदे हैं, ये देखो इजीली पता चल रहा है, उतारा फंदा और इधर उधर का फंदा, एक दो तीन फंदा हमने सीधा बनाना है। तो उसके बाद वाला फंदा हमने बिना बुने उतारना है जब आप दूसरे कलर यूज़ करेंगे। तो ये देखिए जैसे एक दो तीन, तीन फंदों की बुनाई करनी है, एक फंदा बिना बुना उतारेंगे। तो चलिए साथ में कलर धागा चेंज करते हैं। पहला फंदा उतारा, फिर एक फंदे की हम बुनाई करेंगे, फिर एक फंदा बिना बुना उतारेंगे। ये देखिए ये उतारा फंदा है, एक दो तीन, अब इन तीन की बुनाई करेंगे। बस आपने इसका ध्यान देना है।
बाकी आपका डिज़ाइन सेम वही रहेगा। एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुने उतारा। ये देखिए हमारा ये उतारा फंदा है यहाँ पर, तो ये हमारा बीच में आना चाहिए उतारा फंदा। तो यहाँ पर एक, दो, तीन फंदा सीधा। फिर से डिज़ाइन की पहली सिलाई है सीधी साइड से, तीन फंदा सीधा, एक फंदा उतारा, एक, दो, तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुने उतारा, एक, दो, तीन फंदा सीधा, एक फंदा बिना बुने उतारा। फिर से पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। दूसरी सिलाई सेम वही उतारा फंदा उतारते हुए जाएंगे और तीन फंदों की बुनाई करेंगे। दूसरी सिलाई है उल्टे तरफ से। तो डिज़ाइन की तीसरी सिलाई इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करेंगे पूरे फंदे। सॉरी, दूसरी सिलाई है, तीन फंदों का बुनाई किया, उतारा फंदा उतार दिया, एक, दो, तीन फंदे का बुनाई किया, उतारा फंदा उतार दिया, एक, दो, तीन फंदे का बुनाई किया, फिर उतारा फंदा उतार दिया। तो ये हमारे डिज़ाइन की तीसरी सिलाई उल्टे तरफ से हो गई कंप्लीट, सॉरी दूसरी तरफ से। तो चलते हैं डिज़ाइन की तीसरी सिलाई सीधे साइड से। अब फिर से इस जो आपका डिज़ाइन का धागा है इसको आप इस तरह से घुमाकर साथ लेकर जाएं। तीसरी सिलाई सीधे साइड से, जिन फंदों की बुनाई करी थी बुनाई करना है, उतारा फंदा उतारते हुए जाना है। डिज़ाइन आपका सेम रहेगा इस तरह से। तीसरी सिलाई सीधी साइड से बुनाई करे हुए फंदे को बुनाई करेंगे, उतारा फंदा उतारेंगे, एक, दो, तीन, उतारा फंदा उतारेंगे, एक, दो और एक तीन, तीन फंदों की बुनाई, उतारा फंदा उतारेंगे, एक, दो, तीन फंदे की बुनाई, फिर उतारा फंदा उतारेंगे लास्ट में। तो ये फिर से तीसरी सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। तो चलते हैं डिज़ाइन की चौथी सिलाई उल्टे तरफ से। तो चौथी सिलाई आपको पता होगा, उल्टे तरफ से हमने पूरी बुनाई करनी है सीधे सीधे सब फंदों की।
तो इस तरह से आपके पास जितने भी फंदे हों, है हमारा रॉन्ग साइड पर बुनाई करनी है हमने सब फंदों की सीधे सीधे, तो साथ में हमारा डिज़ाइन भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चार सिलाई का डिज़ाइन है, लेकिन आठ सिलाई में बनकर कंप्लीट हो जाएगा। तो चार सिलाई एक कलर धागे से बनेगा, चार सिलाई एक कलर धागे से बनेगा। तो इस तरह से ये हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो गया। ये देखिए, चौथी सिलाई फिर से हो गई कंप्लीट। तो फिर से जब आप डिज़ाइन की पहली सिलाई शुरू करेंगे, कलर धागा चेंज होगा। फिर से क्या करेंगे आप, एक ये दे, बस आपने ये ध्यान देना है, उतारा फंदा, जैसे एक फंदा आपने उतारा, ती एक, इसको ध्यान देना है, ये जो उतारा फंदा है, एक दो तीन फंदे की बुनाई करना, एक फंदा उतारना, तीन फंदे की बुनाई करना। ये देखिए ये उतारा फंदा है, इसको ध्यान देना, एक दो तीन फंदे की बुनाई करना, एक फंदा उतारा। ये देखिए वाइट वाले में, ठीक है। तो इसका ध्यान, इसको आपने ध्यान में रखते हुए जाना। ये देखिए, तो जैसे शुरू करेंगे, एक फंदा उतारेंगे, तीन फंदे की बुनाई करेंगे, एक फंदा उतारेंगे, तीन फंदे की बुनाई करेंगे। तो सेम एक सिलाई में आपको ध्यान देने का है, बाकी बाकी तीन जो सिलाई है बिल्कुल सिंपल है। तो इस तरह से आप लोगों ने डिज़ाइन बनाना है। तो अगर आप लोगों को मेरी डिज़ाइन वाली वीडियो अच्छी लगी, समझ आती है, तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।